युवा की बात कर रहे हैं आप, पेपर लीक भी तो होता है, उस पर भी सवाल उठते हैं कि इतने साल हो गए सरकार के, फिर ऐसी गलतियां क्यों हो जाती हैं भाई?
देखिए, सारी जो इनके लूपहोल्स इतने सालों के एक इनका सिस्टम चल रहा था, जिस तरह सपा की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार, ये सिस्टम को पूरा पैच करना, उसको ढूंढना, और जिसने भी ये काम किया है उसको डेफिनेटली पकड़ा जाएगा और उसकी पूरी, मालूम है यहाँ मोदी जी और योगी जी में माफ़ी नहीं है। अगर जिसने भी गलत काम किया उसको छोड़ा नहीं जाएगा। ये सिस्टम में कहाँ पर कौन इस पाप में हिस्सेदारी किया, कौन बच्चों के भविष्य के साथ खेल रहा है, उनकी ईमानदारी, गरीब बच्चों के भविष्य के साथ, उनको छोड़ा नहीं जाएगा। मैं आपको वचन देता हूं।
आप क्या सरनेम देखकर बुलडोजर चलाते हैं?
नहीं, हम लोग पाप देख के, पाप और अन्याय, अन, पाप अन्याय पर, जुल्म पर बुलडोजर चलेगा।
छोड़ा नहीं जाएगा। अपराधी अगर एक धर्म का है तो उस पर बुलडोजर चलाया जाएगा,
समाज को, बहन बेटी को जो डराएगा, गरीबों के साथ अन्याय करेगा, जमीन कब्जा करेगा, भू माफिया होगा, जिससे समाज को भय पैदा हो रहा है, जो समाज के लिए डर है, उस पर डेफिनेटली योगी जी का बुलडोजर चलेगा।
धर्म और नाम के आधार पर नहीं चलता है।
क्यों भाई, धर्म और नाम के आधार पर हिंदू के दायरे हिंदुओं के घर पे भी चला, हिंदू हिंदू माफियाओं का भी इनकाउंटर हुआ, मुस्लिम माफिया, जो पाप करेगा वो सजा पाएगा, ये तो तय है।
विपक्ष ये कहता है कि उसके लिए कानून नहीं है, उसके लिए मुख्यमंत्री साहब का दफ्तर है।
कानूनन कोई भय पैदा नहीं कर सकता। कानूनन भय आप समाज को लूट खसोट के डर पैदा, एक नज़ीर पेश करना आपको। उत्तर प्रदेश आज एक नज़ीर पेश कर रहा, गोरखपुर आज एक नज़ीर पेश कर रहा। आपको नज़ीर पेश करना होगा, क्योंकि इतने सालों से पाप का घड़ा जो लोग भरे हैं, इन्होंने ट्रेंड किया माफियाओं को, मन सबका बढ़ाया है, उसमें एक भय आना जरूरी है।
आप भय की बात कर रहे हैं, पार्टी में बड़ा भय रहता है कि टिकट मिलेगी कि नहीं इस बार सांसद लोगों को।
देखिए, संगठन बहुत बड़ा है, let me tell you very honestly, ये संगठन बहुत बड़ा है। पार्टी अपने आपके हर कार्य को देखती है, आपके पार्लियामेंट के काम को, आपकी ज़मीनी काम को, आपके जनता के बीच में बने रहने के काम को, संगठन के हर कार्यों को आपने पूरा किया कि नहीं, पार्लियामेंट में ने कितने क्वेश्चन रेज किए, आपके अटेंडेंस से लेके आपका बिहेवियर, आपकी पर्सनल लाइफ, इतना कुछ बीजेपी देखती है। ये संगठन बहुत बारीकी से देखता है, इसलिए विश्व का सबसे बड़ा संगठन है। और यहाँ पर किसी को नहीं पता होता उसको टिकट मिलेगी या नहीं मिलेगी। अगर कोई बोलता है वो झूठ बोलता है। Let me be very honest.
19 में मिली थी, 24 में मिलेगी Ravi Kishan जी को टिकट?
हर हर महादेव। देखिए, महा मैंने कार्य किया, पाँच साल वहीं पे मैं शिफ्ट हो गया हूँ, जनता के बीच में हूँ, टॉप टेन पार्लियामेंट्रियन में मेरा नाम आया है, पाँच सौ से ज़्यादा प्रश्न पूछने वाला मैं सांसद हूँ। अब जो बाकी महादेव की इच्छा, संगठन की जो इच्छा, जो महादेव डिसाइड करे, संगठन तय करे, उसको प्रणाम डेफिनेटली। हाँ, लेकिन मैं बड़ा भाग्यशाली हूँ कि इन पाँच सालों में मैं, मैंने राम मंदिर के वक्त मैं पार्लियामेंट में था, सदन में था, तीन सौ सत्तर की धारा ट्रिपल तलाक के टाइम पे मैं था।
अदालत का आदेश था तो राम मंदिर बना। अब मामला लीगल में आप क्या कर रहे हैं?
मामला लीगल है, वाह क्या फंसाई है पेच आप, मैं भी कहता हूँ गड़बड़ा। मामला लीगल है। देखिए मैं आ, मेरे फैंस हमेशा कहते थे भैया आप अक्षय कुमार के टाइम आए थे, शाहरुख के टाइम आप आए, नाइन्टीज़ में आए थे, आवाज़ है, पर्सनालिटी है, आपको हम लोग हिंदी सिनेमा में हिंदी पटल पे फुल फ्लैज भोजपुरी में देखे तो भैया आपके सुपरस्टार बना दिए, हिंदी वाला आपके कहाँ काम नहीं दिलन, हिंदी में कहाँ आप में क्या कमी हुआ। ये बात मुझे कहीं ना कहीं, मुझे हिंदी में एक सीन, दो सीन, चार सीन, और उसमें मुझे अपना एक ही गेंद पे छक्का मारना है, और तेरे नाम हो या के श्याम बेनेगल की फिल्म हो या रावण हो या तिग्मांशु धुलिया की या मुक्काबाज अनुराग कश्यप की हो, तो वो बने किया। लेकिन फैंस चाहते थे कि कब, इतने में नेटफ्लिक्स का कॉल आ गया, राहुल पांडे डायरेक्टर हैं शो के, यंग डायरेक्टर हैं और पोशंपा पिक्चर है, तो नेटफ्लिक्स ने हमको एक सीरीज़ दी जहाँ पर वकीलों के बारे में एक बताया गया कि वकीलों की ज़िंदगी को हमेशा तारीख पे तारीख आप सोचते हैं ये है, वकीलों की ज़िंदगी में क्या होता है, हंसते हैं उन लोग, गाना सुनते हैं, उन लोग की पर्सनल लाइफ है, उनके गलियारे हैं, उनके कॉरिडोर, कोर्ट के प्रीमाइसेस में, पड़पड़गंज एक कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट यहाँ दिल्ली में, ये उसके गलियारों की कहानी है कि उसके कैंपस में क्या होता है। मैं त्यागी बना हूँ, सीनियर वकील है, स्पाइक हेयर है, salt and pepper, Richard Gere उसको बनाया डायरेक्टर ने, और इसका सपना है कि वहाँ का प्रेसिडेंट बने, पड़पड़गंज कोर्ट का प्रेसिडेंट बने। उसकी एक जद्दोजहद है, उसकी लड़ाई, उसकी टीम में अनगिनत उसके जूनियर्स हैं, बहुत अद्भुत कलाकार हैं सब रंगमंच के, और बहुत इसका ट्रेलर बड़ा हिट हो गया है, नेटफ्लिक्स पे आ रहा है एक तारीख को, ये एक तारीख को नेटफ्लिक्स ओरिजिनल ने प्रोड्यूस किया है। एंड देन उसमें कहानी है कि इसके फादर के कुछ इमोशंस हैं। इसमें सबसे सुंदर बात जो सबको अच्छी ये लगेगी, मेरे बहुत सारे वकील और जज मित्रों ने कहा, ऐसे ऐसे इंसिडेंट जैसे मैंने सुना ही नहीं था। मैं शूटिंग के दौरान पता किया कि एक बार एक तोता पड़ोसन को गाली दे दिया, वो तोते की पेशी हुई। हाँ, वो तोते की पेशी हुई और बाकायदा ऑन रिकॉर्ड है और हमने उसको शूट किया उसको। सो ये बड़ी एक सटायर है, कॉमेडी है। लोगों ने हंसना भूल दे, देखो लोग है ना, मुझे तकलीफ होती है कि लोग हंसना बहुत कम कर दिए, और हंसना चाहिए ज़िंदगी में। स्ट्रेस आपको भी है, मुझे भी है, आपको प्रेशर रहता है, ABP NEWS भागना है, इधर उधर कवर करना, पैकेज कैप्सूल ये बनाना, मुझे पार्लियामेंट देखना है, सदन में रहना है, महाराज जी आ रहे हैं, प्रधानमंत्री बोलना है, कॉन्स्टिट्यूंसी में घूमना है, बरही तेरही बियाह शादी सब जगह पहुँचे रहो, खड़े रहो, नेताजी खड़े कुर्ता पहन के, उद्घाटन है हर जगह, you have to be there, गरीबों की मदद करना, अस्पताल और स्माइल करना।
और हर समय हंसते रहना।
ABP NEWS आपको रखे आगे।